आइज पिल का पंदरवा मैच रॉयल चलेंजर बैंगलोर वर्सेस लखनाउस उपर जैंट्स खेला गया जिसमें देखने को मिली आतिसी पारियां गगंचूंबी छक्के और कोहली की करामाती अर्ण सतक्य पारी कोहली ने मात्र 44 गेंद उपर एक सेठन बनाए इसके अलावा डूपलेसिस का सांधार उन्यासे रॉनों की अविजित पारी के अलावा मैक्सवेल की धुआधार 69 रॉनों की पारी इसमें 6 चके और 3 चौगे भी सामिल थे पर इतने महनत से बनाए गए रॉनों के अंबार पर लखनव सुपर जैंट्स की तलवार चली और हुआ वही जो होना था मारकस स्टोनिस की मार आर्ची भी सह नहीं पाई और पूरण के पराक्रम ने चैलेंजर्स को चैलेंज कर दिखाया और पूरण का महतुपूर्ण साथ देते रहे मैच में इंपक्ट प्लेयर आयूस बद परसन भी किया और रॉयल चैलेंजर्स के किले में जीत की आतिस बाजी की लखनव सुपर जैंट्स ने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को एक विकेट से हराका टूनामेंट में तीसरी जीत दर्ज की है इसके साथ ही यह टीम अंक्तालिका में सिर्स पर पहुँच गई है 19 य उपर में आयूस बदोनी के हीट विकेट होनी के बाद असा लख रहा था कि सायद अब फिर से मैच बैंगलोर के हाथों में चला जाएगा पर इसके बाद आखरी उपर में टेलेंडर्स ने लखनव को जीत दिलाई और आखरी गेन पर आवेज खान ने बाई का एक रन लिय और यही हार और जीत का अंतर सावित हुआ। चटे स्थान पर है पंज़ाब तयंक्स जिनके पास इसके पास असे साथ और आई-पिटिंग के सांच 000 रखावड associ नंबर पर है एक जीत के साथ-फचल के विड़ते हून देखा जाएगा नवे और दस्वे नंबर की टीम यानि मुंबई वर्ड-स डे ли जहां दिल्ली करेगी मेच बानी मुंबई का देखना या रहेगा किस मैच में क्या दिल्ली और मुंबई में किसका खाता खुलेगा मुंबई के महारती क्या दिल्ली को दहला पाएंगे या फिर दिल्ली कैपिटल्स कैपिटलाइज करेगी या मैच जो भी हो हम तो बने रहें तो देखते रही है हमारे चैनल को जल्द मिलेंगे दूसरे वीडियो में